मेरा नाम नित्यानंद गौंड है मैं MLA मरकोट सेभेंड थी ओडिसा का और इससे पहले मुझी आने के लिए नवरंग्पुर का ओम सांति का सबी जो निलम दिदी है राज जगनी उनलोग भी बले थे आप जाईए एक बार वो आने के बाद मैं यहां जब पहुंच गया तो विद्या भाई उनलोग हम लोग को रिसिप की हैं रिसिप करने के बाद यहां लगा कि कभी नहीं आये थे हम लोग यहां इतना सुंदर बेवस्ता है रहने के लिए जब हम लोग गएं कितना साफ सुतर इतना सुंदर बेवस्ता और कार्जकरम जब हम लोग पहुंच गए कार्जकरम चल रहा था और जाने के बाद इतना सांती मिला बहुत सुंदर जागा है और जो हम लोग सुंते थे यहां आने के बाद एक अलग प्रकार का अनुभव हुआ सबी का गोल एकी हैं और सब का माली एकी है हम लोग यहां मालूम हो गया हम लोग को तो हम लोग यहां से कुछ सिखना है इतना सुंदर बेवस्ता सिर्फ यह नहीं तो यहां से कुछ बेवस्ता के बारे में भी सिखना है आज भी सरकार सचता के बारे में सरकार बोल रहा है कि देश को सच्छ बनाना है और सचता बनाना है मुझे इसे लग रहा है यह संस्ता बहुत पहले से सचता के कार्जिकरम कर रहा है जहां भी जाएंगे पुरा साप सुत्रा है अब कौन ये काम कर रहे हैं वो भी मालूम नहीं पड़ रहा है इतना सुन्दर विवस्ता कहां से आता है कहां से जाता है और कैसे बनता है ये सिर्फ पुरा जब हम लोग बिजिट करेंगे तो पता चल जाएगा कि ये सब कैसा चल रहा है मुझे लग रहा है कि ये सब जो भी हो रहा है उसी सुप्रीम पावार जो है उसी का सक्ती से भाबा का आसीर बात से ये सब कुछ हो रहा है हम तो मनिश्य जिवन इस समान्य जिवन है जब तक जिवन के बारे में कोई नहीं जानेंगे तो उस समय उनका अंदर में घुशा भी आते रहेगा आओ किसी को भी इल्ल ट्रीटमेंट भी करते रहेंगे जब जिवन के बारे में आत्मा के बारे में सब जानेंगे उनका महसूस होगा तो उसके बाद उनका अंदर में एक नया परिबर्तन हाएगा और उसका जिबन को वो सफल कर सकते हैं अच्छा मनसी बन सकते हैं और हम यह हैं हम बदलें यह तो देश बदलेगा दुनिया बदलेगा इस प्रकार का मन में लेना है और काम करना है तब तक हम चेंज कर सकते हैं अभी सरकार जो काम सांति बिश्व सांति का काम आज कोही संस्ता मुझे लग रहा है आज कोही संस्ता जब काम कर रहा है बिश्व सांति के तो यह संस्ता इतना बड़ा काम कर रहा है जब यहां आएंगे कोही और इसके बारे में पुरा उनको मालूम होगा तो सारा बिश्व भी बिश्व में सां झाल झाल